गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आप लोग का टॉपिक के मैप का रिवीजन करवा दे रहे हैं। के मैप का आज हम वीडियो भी भेजे थे, लेकिन उस वीडियो के बावजूद भी के मैप का टॉपिक फिर से रिवाइज करवा दे रहे हैं। सभी विद्यार्थी ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। के मैप को बनाने के लिए सबसे पहला रिडक्शन रूल का यूज करना पड़ता है। रिडक्शन तीन प्रकार का होता है, पेयर, क्वाड, ऑक्टल। अभी विद्यार्थी हम इस वीडियो को फिर से बना रहे हैं, एक बार बनाए वीडियो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ, फिर से आप लोग के लिए वीडियो बना दे रहे हैं कि जरूर से जरूर वीडियो को देखे और चीजों को समझने का प्रयास करें। सबसे पहले रिडक्शन रूल क्या होता है, जो वैल्यू को रिड्यूस करता है उसका नाम रिडक्शन रूल कहते हैं। तीन प्रकार का, पेयर, क्वाड, ऑक्टल। पेयर हमेशा दो का जोड़ा बनाता है, एक अक्षर को घटाता है। क्वाड चार अक्षर का बनाता है, मतलब चार नंबर का बनाता है, दो अक्षर को घटाता है। याद रखना है, जब भी पेयर बनेगा दो का बनेगा, क्वाड जब भी बनेगा चार का बनेगा। उसके बाद आता है अगला नंबर जिसका नाम को ऑक्टल कहते हैं। ऑक्टल आठ का घेरा लगाता है, जिस आठ का घेरा में टोटल तीन अक्षर को घटाता है, एक अक्षर को रखता है। मैप रोलिंग क्या होता है, ये जो मैप है वो चारों तरफ से रोल है। लेफ्ट वाला किनारा राइट से जुड़ा हुआ है, राइट वाला किनारा लेफ्ट से जुड़ा हुआ है। हर एक दिशा एक दूसरे से कनेक्टेड रहता है। फिगर में देख पाइएगा, ऊपर का ये चार नंबर, नीचे का चार नंबर एक दूसरे से फॉल्ट है, दूसरे से अटैच है, मिला हुआ है। इधर से भी दो नंबर, इधर से भी दो नंबर अटैच है, ऊपर का दो, नीचे का दो, ये भी अटैच है। इसी का नाम को मैप रोलिंग कहते हैं। कैसे ये नंबर लिखते हैं कॉमन, आपको बस याद रखना होगा। जब ये दोनों में जो कॉमन मिलता है उसको लिख देते हैं, जो कॉमन नहीं मिलता उसको साइड कर देते हैं। और आखिरी नंबर आता है जिसका नाम है ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग का कहना है जब कभी भी किसी एक्सप्रेशन में हम चीजों को एक एलिमेंट पहले से जुड़ा है और उसको फिर किसी और के साथ जोड़ते हैं तो जोड़ने वाला विधि का नाम को कहते हैं ओवरलैपिंग। तो इसी का नाम है ओवरलैपिंग। पहले से ये चार घेरा लगा हुआ है, एक जैसे ही बाहर देखें तो इसको भी इसके साथ जोड़ दिए तो उसका नाम कहलाया ओवरलैपिंग। अब आते हैं दोस्तों के मैप के बारे में। अभी देखिए हम प्रॉपर पूरा का पूरा आधा घंटे का वीडियो बनाए थे, लेकिन वो वीडियो रिकॉर्ड ही नहीं हो पाया, पूरा मेहनत खराब चला गया। बट कोई बात नहीं, हम फिर से वीडियो बना दे रहे हैं कि आप चीज़ों को समझ सकें। लेकिन समस्या ये है कि हम आधा घंटा समय जाने के बावजूद भी हम वीडियो को फिर से बना रहे हैं, लेकिन आप लोग वीडियो को एक बार भी ठीक से पढ़ते तक नहीं है, एक बार मतलब रखते तक नहीं है, एक बार देखते तक नहीं है।
तो सभी विद्यार्थी ज़रूर से ज़रूर वीडियो देखें। नंबर पहले ज़ीरो से लेकर पंद्रह तक याद रखना। पहला क्वेश्चन क्वेश्चन बाय क्वेश्चन चलना है, जहाँ पे सिग्मा होगा, वहाँ पे जितना भी नंबर दिखेगा सब जगह वन पुट करना है। तो सब जगह वन पुट करने का मतलब ये जहाँ जहाँ इस घेरा में अंक आएगा वहाँ वहाँ वन लिखिएगा। इसका नाम कहलाएगा क्वाड। क्या कहलाएगा? क्वाड। दो गो इसमें क्वाड आएगा। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, दूसरा में नंबर भरने पे सभी कोई मिला लीजिएगा, ये होमवर्क था आप लोग का बनाने के लिए। इधर का चार नंबर जिसको ऑक्टल बोले, दो नंबर आया उसको पेयर बोले। फिर कहता है नीचे का नंबर तीसरा क्वेश्चन को बनाने पे, एक आपका आया ऑक्टल और एक आपका आया क्वाड। ऑक्टल क्वाड में आंसर क्या क्या आएगा वो आपको लिख लेना है। अगला नंबर, चौथा नंबर क्वेश्चन में आता है, जिसमें दो ऑक्टल बनता है, आठ का घेरा, आठ का घेरा। पांचवा नंबर क्वेश्चन जिसको बनाने पे चार नंबर ऊपर, चार नंबर नीचे, ये दोनों एक ऑक्टल बनाता है और ये जो चार नंबर है, ये एक क्वाड बनाता है। अब छठा नंबर क्वेश्चन क्लास में ही बता दिए थे, इसमें भी दो ऑक्टल बनता है, आठ को तो दिख ही रहा है, चार इधर चार इधर, टोटल आठ नंबर का जोड़ा बनाता है। ध्यान दीजिएगा, जो पीओएस नहीं समझे हैं, एसओपी के ही जैसा पीओएस है, बस अंतर यही है, यहाँ पे वहाँ जहां जहां वन लिखे हैं वहां वहां ज़ीरो लिखिएगा, जहां पे सिग्मा है वहां पाई का चिन्ह होता है। नंबर वही है ज़ीरो से लेकर पंद्रह तक, बस इसको बड़ा एम के साथ डिनोट करते हैं। इसके बाद का फॉर्मेट आता है, जहां जहां डॉट था अबर वहां वहां प्लस सबके जगह होगी, जहां जहां उस पे बार था अबर नहीं होगा, और जहां जहां नहीं था वहां बार होगा। नंबर बनाने के लिए जो अंक दिया है वहां वहां ज़ीरो पुट करेंगे। इसको बना ये आपका ऑक्टल, मतलब ये आपका क्वाड बना, एक और आपका क्वाड बना, दो ओवरलैप किया, दो नया बना। आंसर कैसे लिखें? इस चारों का आंसर लिखने के लिए हम लोग सबसे पहले इधर का दो अंक देखें, ये दोनों में कॉमन मेरा डब्लू आया और ऊपर से ये दोनों में कॉमन मेरा वाई आया, और इसमें पूरा लाइन में मिलाएंगे तो डब्लू प्लस एक्स बार, तो आंसर भी डब्लू प्लस एक्स बार। दूसरा को सॉल्व करने पे दो ऑक्टल आएगा, चार चार आठ और आठ नंबर ऐसा ही। और तीसरा नंबर में भी सॉल्व करने पे चार चार आठ, आठ गो का घेरा बना और चार बीच का नंबर है। इतना ही से आप लोग का के मैप का टॉपिक समाप्त होता है, the end. और कल से नया चैप्टर चैप्टर 14 प्रारंभ किया जाएगा। चैप्टर 14 का क्लास चलेगा। हम सभी का पीडीएफ आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे भेज देते हैं। जरूर से जरूर आप सभी कोई इसको नोट्स कॉपी में उतार लीजिएगा। आठ नंबर का चैप्टर कल से स्टार्ट होगा और जिनको भी अगर कोई के Map में डाउट होता है तो उन लोग मंगलवार को सुबह छः, सुबह सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, शाम चार बजे, शाम पाँच बजे और शाम छः बजे, ये किसी भी समय में आकर के विद्यार्थी सब वो सभी चीज़ों का क्लास कर सकते हैं, K- Map को एक बार और रिवीजन कर सकते हैं। हम संडे को भी रिवीजन रख सकते थे, लेकिन संडे को बहुत जगह पे टेस्ट क्लासेस रख दिया गया था, इसलिए हम चाहे कि अब जो थ्योरी होता है, अगला जि, जिस दिन प्रैक्टिकल होता है, प्रैक्टिकल में ही आप लोग को चीज़ों को रिवाइज करवा दिया जाएगा, प्रैक्टिकल में ही आप लोग को K- Map का रिवीजन हो जाएगा। तो ध्यान से समझिए और सभी विद्यार्थी कल क्लास करने के लिए आइए। धन्यवाद।